दल बदल हमारा राजनीति विज्ञान में आज का प्रकरण है। दल बदल भारत में दल बदल उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव की एक खास बात रही है। दल बदल से तात्पर्य है जब कोई जनप्रतिनिधि किसी खास दल के चुनाव चिन्ह को लेकर चुनाव लड़ें और जीत जाएँ, लेकिन चुनाव जीतने के बाद वह उस दल को छोड़ दें जिस दल से वह चुनाव जीत कर आए हो और अन्य किसी दल में शामिल हो जाए तो इसे दल बदल कहा जाता है। नेताओं के इस व्यवहार को राजनीति विज्ञान में आया राम गया राम की संज्ञा भी दी जाती है। हम देखते हैं कि दल बदल अपने आप में एक बुराई है। भारतीय राजनीति में दल बदल से जहाँ सरकारों में अस्थिरता देखने को मिली है, वहीं कहीं ना कहीं यह एक स्थिर लोकतंत्र या एक परिपक्व लोकतंत्र के लिए बाधा भी है। इसे दूर किया जाना अति आवश्यक था। आज़ादी के बाद जो पहले तीन आम चुनाव हुए, उसमें कांग्रेस का प्रभुत्व था और उसमें दल बदल इतना ज़्यादा प्रभावी नहीं था या इसका असर बेअसर था। लेकिन उसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ के जो चुनाव हुए, उसमें कांग्रेस को उतना बहुमत नहीं मिला, लेकिन नेताओं के दल बदल करने से सरकारें गिरी, जिससे कि देश में एक स्थिर सरकार का निर्माण नहीं हो पा रहा था। इसे रोकने के लिए वर्ष उन्नीस में एक संविधान में संशोधन किया गया और संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई। उसके बाद 2003 में एक और संशोधन किया गया, जिसे हम इक्यानवेवां संविधान संशोधन कहते हैं, जिसमें ये तय किया गया कि मंत्रिपरिषद का आकार कुल सदस्यों का पंद्रह प्रतिशत होगा, जिसमें अगर हम संघ सरकार या केंद्र सरकार की बात करें, यानी कि जो मंत्री होंगे वो प्रधानमंत्री को मिलाकर पंद्रह प्रतिशत होंगे, वहीं राज्यों में मुख्यमंत्री को मिलाकर मंत्रियों की संख्या पंद्रह प्रतिशत निश्चित की गई। आज के इस प्रकरण में अभ्यास प्रश्न है। पहला प्रश्न है, दल बदल से क्या तात्पर्य है? दल बदल से तात्पर्य है जब कोई जनप्रतिनिधि किसी खास दल से चुनाव चिन्ह को लेकर चुनाव लड़ें और जीत जाएँ, लेकिन चुनाव जीतने के बाद वह अपना दल छोड़कर किसी अन्य दल को समर्थन दें या अन्य दल में शामिल हो जाएँ, तो यह दल बदल कहलाता है। दूसरा प्रश्न है, आया राम गया राम का संबंध किससे है? आया राम और गया राम का संबंध दल बदल से है। तीसरा प्रश्न है, भारतीय संविधान में दल बदल को रोकने के लिए क्या कार्य किए गए हैं? हम जानते हैं कि भारतीय संविधान में दो बार संशोधन किया गया है दल बदल को रोकने के लिए, जिसमें पहला संशोधन वर्ष उन्नीस सौ पिचासी में किया गया, जिससे भारतीय संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई। वहीं दूसरा संविधान संशोधन वर्ष 2003 में किया गया, जब संविधान में इक्यानवेवां संविधान संशोधन किया गया। आज के प्रकरण में इतना ही। धन्यवाद।